इगनेशाय नमो नमह मित्रो अनोखा संगम चैनल में आपका हार्दिक स्वाकत है आज हम बात करने वाले हैं पंचांग के विशे में आज के पंचांग में तिथी वार नक्षत्र योग और करण की विस्तरित जानकरी के साथ साथ आज का शुब समय अभिजीत महुरत और रात का चोगडिया और आने वाले दिनों के वरत और तिवारों के बारे में पूरी पूरी जानकारी मिलती है आए जानते हैं आज का शुब पंचांग पंचंग से पहले शुब कामनाई उन लोगों को जिनका आज जनम दिन है शुब कामनाई उन लोगों के लिए जिनकी आज हैप्पी अनवर्सरी है प्रमात्मा की कृपा आप सब पर सदा बनी रहे आज के सुविचार में बहुत खुशकिश्मत होती हैं वे लोग जिने समय और समझ एक साथ मिलते हैं क्योंकि अक्सार समय पर समझ में नहीं आता और जब समझ में आती है तब समय हाथ से निकल जाता है आज की तारीक 6 जनवरी 2022 आज का वार गुरुवार आज पोश महा का 19 वा दिवस है पोश महा के शुकलपक्ष की चतुर्थी 12 बचकर 29 मिनट दुपहर तक रहेगी तद बरांत पंचमेति थी प्रारंब हो जाएगी 6 जनवरी 2022 के सूरोद्य का समय है 7 बचकर 15 मिनट सबह सूरास का समय है 5 बचकर 49 मिनट शाम को चंद्रोद्य का समय रहेगा 10 बचकर 19 मिनट सबह को चंद्रास्त का समय है 9 बचकर 49 मिनट रातरी को आज का नक्षत्र शत्विशा 6 बचकर 21 मिनट सबह तक रहने वाला है इसके बाद पूरवभाद रिपद नक्षत्र प्रारंब हो जाएगा जिन व्यक्तियों के नाम अक्षर गो, सा, सी और सूश शिरू होती हैं वे लोग शत्विशा नक्षत्र के होती हैं इनकी राशी होती है कुंभ, कुंभ राशी का स्वामी है शनी, टत्रोद की बात करित वही टत्रो से सम्बंध रखती हैं गानिंकार है तहर आक्षश का नाड़ी आदी नक्षतर देवता वर्ण और सभाव से चर माने जाते हैं आज की सोरे राशी है धनू आज की चंदर राशी है कुम्भ आज का पहला करण विश्टी 12 बचकर 29 मिनट दुपहर तक रहेगा आज का दूसरा करण बावग 11 बचकर 43 म पहरों की सूची में साथ जनवरी को सकंद शाष्टी होगी नो तारिक को भानू सप्त में गुरु गोबिन सिंग जीनती मनाई जाएगी दस तारिक को दुरगा मासिक दुरगास्ट में और शाकंबरी उत्सव शुरू हो जाएगी आज का योग सिध्धी 3 बचकर 25 मिनट द आरंब हो जाएगा आज दक्षन दिशा में दिशाषूर है इसके निवारनार्थ जीरा वे दही खाकर प्रस्थान करना चाहिए ऐसा करने से दिशाषूर का परभाव कम हो सकता है और यात्रा भी सुखद और मंगल में हो सकती है आये जानते हैं सिध्धी योग के बारे में किसी भी प्रकार के सिध्धी प्राप्त करने प्रभू का नाम जपने के लिए यह योग बहुत उत्तमा नगया है इस योग में आप जो भी कारे शुरू करेंगे वह सिध्ध होगा अर्थात सफल होगा यदि आप सिध्धी योग में पैदा हुए हैं तो आप भोतिक संपत में रूची रखते हैं सिद्धी योग में जनम से आप महान कोशल रखते हैं और धन प्राप्ट करते हैं अपने द्रण संकल्प के कारण अपने काम में उतकरष्टता प्राप्ट करने की संभावना है आज का शुप समय आज का अभी जीत मुहुरत बारा बच कर छै मिनट दो पहर तक रहेगा बिजय मुरत का समय दो बच कर दस मिनट दो पहर से दो बच कर 51 मिनट दो पहर तक रहने वला है ब्रह्म मुरत का समय रहेगा पांच बच कर 25 मिनट सुबह से चा बच कर 20 मिनट सुबह तक आज का एशुप समय आज का रहुकाल एक बच कर 45 मिनट दो पहर से तीन बच कर तीन मिनट दोपहर तक रहने वाला है यमगंड काल का समय रहेगा साथ बच कर पंदरा मिनट सुबह से आठ बच कर तेतिस मिनट सुबह तक इन दोनों ही समय में किसी भी प्रकार का शुब और मागलिक कारे शुरूर नहीं करना चाहिए आज के शुब योगों में से अमरत कालम योग ग्यारा बच कर चोबिस मिनट मध्यरातरी से बारा बच कर चपन मिनट अगले दिन सुबह तक रहेगा रवियोग का समय होगा चै बच कर एकिस मिनट अगले दिन सुबह से 7 बच कर 15 मिनट अगले दिन सबह तक आईए जानते हैं आज के दिन का चोगडिया शुब समय रहेगा 7 बच कर 19 मिनट सबह से 8 बच कर 36 मिनट सबह तक 4 समय 11 बच कर 8 मिनट सबह से 12 बच कर 26 मिनट दो पहर तक रहेगा लाप समय 12 बच कर 26 मिनट दो पहर से एक बच कर चवालीस मिनट तक रहने वाला है अमरत समय की बात करी तो एक बच कर चवालीस मिनट दपहर से तीन बजे तक रहेगा शुब समय चार बच कर सोला मिनट शाम से पांच बच कर चोनतीस मिनट शाम तक रहने वाला है आज ़ातरी के चुकडं़ एमेराभ समें 5 ब़च कर 34 मिनट शाम से 7 बच कर 17 मिनट शाम तक रहेगा 4 समें oficial समान समें 7 बच कर 17 मिनट शाम से 9 बजे तक रहने वाला है लाब समें 12 बच कर 26 मिनट मध्य रातरी से 2 बच कर 10 मिनट अगले दिन सबह तक रहेगा शुब समय 3 बच कर 42 मिनट अगले दिन सबय से 5 बच कर 36 मिनट तक होगा अमने समय 5 बच कर 36 मिनद अगले दिन सबय से 7 बच कर 19 मिनट तक रहने वाला है मितरोव ये था आज का शुब पञ्चांग आज बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई अपडेट के साथ तब दख देखते रहें अनोखा संगम का चैनल और इसे जादा से जादा सब्सक्राइब करें शेर करें कमेंट करें लाइक करें वीडियो में अनते तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्य बादाएब।